ओम शांति। स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम जिंदगी बने आसान में। दोस्तों, जब हम बात करते हैं सात्विक भोजन की, ये अपने आप में एक नई दुनिया है। आज हम देखते हैं और हम ये मानते भी आए कि food should be tasty, food should be fun and food should be giving an good experience. आज मैं आपके साथ जो बातें करने वाली हूँ, इसके अंदर में आपको ये पता चल जाएगा कि ये सभी चीज़ें होते हुए भी आप हेल्दी फूड कौन सा ले सकते हैं, ये आपको आज पता चलेगा। इसके बारे में जानने के लिए हमारे साथ है अदिति बहन जी, जो कि एक एडुकेटर है। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, हमने पिछले एपिसोड में बात की कि किस तरह से सात्विक भोजन सबसे बेस्ट भोजन है, किस वे में, क्योंकि आपने कहा था उसमें आपका स्टैमिना अच्छा होता है, आपको अच्छा लगता है, फील गुड फैक्टर आता है, साथ ही साथ आप हेल्दी भी होते हैं, ना कि सिर्फ फिजिकली बल्कि मेंटली भी। अब मैं जानना चाहती हूँ सिस्टर कि प्रोटीन अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल करता है, हेल्दी बनाता है। मैंने ये सुना है कि नॉन वेजिटेरियन फूड में बहुत ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है, उतनी मात्रा हमारे I would say vegetarian food में नहीं होती है। इसके बारे में आपका क्या कहना है?
पहली बात तो ऐसा नहीं है कि वेजिटेरियन फूड में प्रोटीन की मात्रा नहीं होती है।
okay
वो हमको चूज़ करना पड़ता है कि हमें कितने प्रोटीन की ज़रूरत है।
okay.
आप किसी डाइटिशियन से भी उसके लिए कंसल्ट कर सकते हैं अगर आपको अपनी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के लिए प्रोटीन चाहिए तो।
जी।
अदरवाइज़ हम जो दालें खाते हैं, अनाज खाते हैं, अगर हम प्रॉपर मात्रा में स्प्राउट्स लें अब ब्रेकफास्ट के अंदर और दोनों टाइम दाल लें, दूध के प्रोडक्ट्स लें, तो हमें उससे अच्छे से प्रोटीन मिल सकता है।
जी। जी।
दूसरी बात आज जो है कि स्पेशली यूथ के अंदर इस बात को लेकर बहुत है कि आ, सेहत कैसे बनेगी, मसल्स कैसे बनेंगे, नहीं हाँ।
जी। राइट, मसल्स, राइट।
लेकिन जहाँ तक सेहत की बात है, जैसे हमने पहले भी समझा कि सेहत मतलब केवल फिज़िकल लेवल की बात नहीं है।
जी। जी।
फिज़िकल के साथ साथ इमोशनल, मेंटल और Spiritual हेल्दी होना भी बहुत बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
अब हम जब नॉन वेजिटेरियन फूड लेते हैं तो उससे हमारी कैसी इमोशनल हेल्थ होती है, कैसी Spiritual हेल्थ होती है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि जो नॉन वेजिटेरियन जो भी पशु पक्षियों को जहाँ रखा जाता है, स्लॉटर हाउसेस में रखा जाता है, वहाँ किस प्रकार का उनके साथ ट्रीटमेंट किया जाता है।
जी। हम्म। या
कभी आप जाकर देखें तो किस तरीके से उनको छोटी सी स्पेस में रखा जाता है जिससे मूवमेंट कम हो, उनका फैट ज़्यादा बढ़े, इस तरीके से उनको रखा जाता है।
हम्म।
और कुछ कुछ ऐसे उनको खाने में भी चीज़ें दी जाती हैं जिससे कि प्रोडक्शन ज़्यादा हो।
जी। हम्म।
तो एक तो उस टाइप का एनवायरनमेंट, सेकेंडली क्या जानवरों के अंदर इमोशंस नहीं होते?
बिल्कुल।
आप देखो कि हम कोई पेट भी पालते हैं तो आप उन्हें प्यार देते हैं तो इंसानों से भी ज़्यादा, कहीं ज़्यादा प्यार तो आज <laughs> पेट से मिलता है।
बिल्कुल। वो देते हैं। एग्जैक्टली, सो ट्रू।
हाँ, तो उनके अंदर भी इमोशंस होती हैं और जानवरों में कहीं सिक्स सेंस भी कुछ चीज़ को स्मेल करने की, एहसास की जो उनकी जो सेंस है वो ज़्यादा होती है। जब उन स्लॉटर हाउसेज में वो होते हैं और अपने आसपास के जानवरों को देखते हैं, जाते हुए देखते हैं, तो उन्हें एहसास होता है कि हमारा भी समय आने वाला है।
हाँ।
और ऐसे में आप सोचिए जब किसी के अंदर ये फीलिंग है, तो उसको पता है कि दस दिन में, पंद्रह दिन में, महीने भर में मेरे साथ भी ये होने वाला है, तो चाहे वो उसको अच्छा से अच्छा खाना खिलाया जा रहा है, लेकिन खाएगा तो सही वो, लेकिन उसके अंदर इमोशन कौन सा डेवलप हो रहा है।
या
तो निरंतर आप सोचो लगातार किसी के अंदर दस पंद्रह दिन तक वो इमोशन डर का है, गुस्से का है, या नफ़रत का है, हेल्पलेसनेस का है, रिजेंटमेंट का है, ये सारे इमोशंस उसके अंदर डेवलप तो हो रहे हैं ना।
राइट,
और फिर वो जो प्रोटीन हम लेकर आते हैं बाज़ार से, हाँ, या अपने घर में बच्चों को देते हैं या फिर रेफ्रिजरेटर में रखते हैं, पहली बात तो किस प्रकार का Vibration है उसके अंदर, हाँ, तो ये सारी चीज़ें जब हम कंज्यूम करते हैं तो हम केवल प्रोटीन नहीं कंज्यूम कर रहे हैं।
या या
ठीक है, वो प्रोटीन तो हमारी फिजिकल हेल्थ बनाएगा, लेकिन उसके साथ इमोशनल हेल्थ कैसी बनेगी?
बिल्कुल।
डर की, गुस्से की, नफ़रत की, उसके साथ ये कंप्लीट पैकेज है।
बिल्कुल।
हम केवल प्रोटीन नहीं खा रहे, उसके साथ ये इमोशंस भी कंज्यूम कर रहे हैं।
बिल्कुल।
इसीलिए जो बात कही ना, अन्न का मन पर असर, तो तन पे असर तो प्रोटीन का होगा, लेकिन तन पर भी हर एक के, हर एक चीज़ की अपनी Vibration है, हमारी शरीर की भी अपनी वाइब्रेशंस हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
जब उसमें इस प्रकार का प्रोटीन जाएगा तो शरीर की क्या वाइब्रेशंस होंगी, और जो उसके अंदर घुले हुए इमोशंस हैं उससे हमारी मन की कैसी स्थिति होगी।
हम्म। ट्रू।
तो इसमें सोचने वाली थोड़ी सी ये बात है कि हम एक पहलू को तो देखते हैं, फिजिकल हेल्थ को तो हम देखते हैं कि इसके अंदर प्रोटीन बहुत है, और हम दूसरे पहलू को भूल जाते हैं।
हम्म।
आप देखिए, हम जो ये नॉन वेजिटेरियन फूड बाहर से लेकर आते हैं, वास्तव में देखा जाए तो क्या है ये डेड बॉडी तो है ना किसी की।
एब्सोल्युटली।
हम, हमारा कोई अपना जाता है, उसकी डेड बॉडी को हम कितना समय घर पे रखते हैं, जल्दी से जल्दी ले जाने की कोशिश करते हैं, चाहे कोई कितना भी प्यारा हो।
हम्म। राइट। राइट।
हॉस्पिटल में अगर किसी की डेथ हो तो उसको घर तभी लेकर आया जाता है जब जाने का बिल्कुल टाइम होता है, तब तक नहीं तो हॉस्पिटल में ही डेड बॉडी रहती है।
जाने का भी वक्त हो जाए।
और हम ऐसे पशु पक्षियों की डेड बॉडीज़ लाकर अपने टेबल पे, डाइनिंग टेबल पे परोस रहे हैं या रेफ्रिजरेटर में कई कई दिनों तक रख रहे हैं, तो हम कैसी वाइब्रेशंस, अपना कोई जाए तो हम उसको हाथ लगाते हैं तो भी हम नहाते हैं, और उसको हम कंज्यूम कर रहे हैं, डेड बॉडी को हम कंज्यूम कर रहे हैं, किसी जानवर की डेड बॉडी को।
बिल्कुल। या राइट। राइट। राइट।
तो ये थोड़ा सा अगर हम अपने मन में ये अवेयरनेस लेकर आएँ, ये चेतना लेकर आएँ तो हमारा कभी खाने का दिल भी नहीं करेगा इन सब चीज़ों को।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल,
तो ये ज्ञान बहुत ज़रूरी है आज की जनरेशन को भी देना। कई बार पीयर प्रेशर में भी आकर वो इन चीज़ों का सेवन कर रहे हैं कि वो खा रहे हैं, कहीं हम पीछे ना रह जाएं।
बिल्कुल। और वो ट्रेंड भी है ना, एक तरीके का ट्रेंड जैसा बन गया है कि भाई सब खा रहे हैं तो हम क्यों नहीं।
हम्म, हम क्यों नहीं।
और एक और बात जो मैंने नोटिस की सिस्टर, आप बहुत बिल्कुल सही कह रहे हैं, उसके अंदर मैंने एक और बात नोटिस की है कि जब हम उस सोल इन अ वे उनके अंदर भी सोल है, राइट, उनके सोल का एक जर्नी है, उसको आप इतना पेनफुली एंड कर रहे हैं वो व्यक्ति जिन जिन्होंने भी उन्हें रेडी किया है आप तक आने के लिए, उस वक्त उस आत्मा की क्या स्टेट ऑफ माइंड रहती है, वो आत्मा खुश नहीं होती।
हम्म। हम्म।
और हमको लगता है कि हम इतना कुछ टेस्टी टेस्टी खा रहे हैं तो भी हम खुश क्यों नहीं हैं।
हाँ।
वो भी होता है ना, क्योंकि भले वो उनके हिसाब से वो टेस्टी है, लेकिन एक्चुअली देखा जाए उसके बाद में उनको ऐसा लगता है मुझे लो क्यों फील हो रहा है, या इतना मेरी ज़िंदगी में तो सब कुछ है लेकिन फिर भी मुझे क्यों लगता है कि खालीपन है, क्योंकि आपने उस आत्मा को इतनी तकलीफ देकर अपनी ज़िंदगी के इस पड़ाव पर आए हैं कि आप उसे शरीर में ले रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आई थिंक उसका भी असर पड़ता होगा।
डेफिनेटली, इसीलिए तो वो इमोशनली इतना वीक महसूस करते हैं, क्योंकि उन्होंने वो सब कंज्यूम किया ना।
राइट, राइट,
और कहीं ना कहीं आप देखें ये एक तरीके से एक पाप कर्म भी है। अगर कर्म फिलॉसफी को भी अगर देखें, हम एक जीव को चलाने के लिए दूसरे जीव की हत्या कर रहे हैं, तो खुशी कहाँ से मिलेगी हमारे जीवन में?
बिल्कुल बिल्कुल, राइट, right, true,
आ ही नहीं सकती। तो इसीलिए आज स्पिरिचुअली एम्पावर्ड नहीं है, क्योंकि ये ताकत नहीं आ रही है। जो आत्मा के अंदर ताकत आनी चाहिए वो कैसे आएगी जब आप किसी को दुख दे रहे हैं तो।
राइट, राइट,
तो ये बहुत समझने की बात है कि आज हम जिन खुशियों को समझ रहे हैं, एक वास्तव में ये खुशी है ही नहीं, वास्तव में ये प्लेजर है जो हम अपनी इंद्रियों को खुश करने के लिए या ये कहें उनके प्लेजर को पूरा करने के लिए हम बाहर से उनका सेवन कर रहे हैं।
right, एब्सोल्युटली. एक तरीके का एडिक्शन भी है ना।
एक तरीके का एडिक्शन भी है, दिखावा भी है, एक अपने आप को इन ट्रेंड दिखाने के लिए भी कि मैं आजकल के टाइम का खा रहे हैं।
बिल्कुल, या has to be, right,
कईयों को इसी बात में बहुत शर्म आती है, हम नॉन वेजिटेरियन नहीं खाते, हम नहीं खाएंगे तो हम सोसाइटी में कैसे चलेंगे।
hmm, राइट,
लेकिन मैं ऐसा समझती हूँ कि जब अपने अंदर हमें अवेयरनेस आती है, हम अपनी एक पहचान बनाते हैं, अपनी एक समझ के आधार से पहचान बनाते हैं, तो हम अपनी एक यूनिक पर्सनालिटी औरों के सामने भी दर्शा पाते हैं।
जी, बिल्कुल,
भीड़ में ना जाकर, लेकिन हम कुछ अपनी समझ से ऐसा अपना जीवन बनाएं जिससे हम खुद भी एग्जाम्पल बने उनके लिए।
जी, बिल्कुल। सिस्टर एक और बात होती है, जब हम बात करते हैं फूड हैबिट्स की, फूड हैबिट्स अपने आप में एक साइंस है।
मैंने ये जितना मैं आपकी बात सात्विक भोजन के बारे में समझ पा रही हूँ, ये भी एक तरीके का साइंस है। किस वे में? मुझे ऐसा लगता है कि जब सात्विक भोजन आप ग्रहण करते हैं तो आप एक केमिकल रिएक्शन आपके बॉडी में भी होता है, वो फूड जाकर के कन्वर्ट होकर के डिफरेंट डिफरेंट वेज में आपके बॉडी को न्यूट्रिशन देता है। आपके हिसाब से वो साइंटिफिकली किस तरह से शरीर में जाकर फंक्शन करता है, अगर आप थोड़ा सा अगर आप रोशनी डाल सके तो। लाइक स्पेशली जैसे विटामिन्स हो गए, सारे टाइप के विटामिन्स आपको मिल रहे हैं उसके अंदर से। जैसे आपने कहा दाल भी है, दाल में प्रोटीन भी है, फूड सब्जियों में फाइबर है, अपने ग्रेन्स में वी हैव कार्बोहाइड्रेट्स. तो ऐसा नहीं है कि इसके अंदर न्यूट्रिशन की कोई कमी है, उल्टा देखा जाए तो ये न्यूट्रिशन से भरपूर डाइट है। तो scientifically it's also healthy. What do you think?
Definitely हमारे शरीर को जिस तरीके का एक बैलेंस्ड डाइट चाहिए, जिसके अंदर carbohydrates, fats, proteins, vitamins, minerals सभी हों, वो सभी हमें सात्विक डाइट से ज़्यादा अच्छे से मिलते हैं।
जी। वाओ!
इनफैक्ट हम जो नॉन वेजिटेरियन डाइट लेते हैं, आज रिसर्च भी ये बता रही है कि वो हमारे सिस्टम के लिए कितना नुकसानदायक है।
जी। बिल्कुल।
उससे अनेक प्रकार की बीमारियाँ अट्रैक्ट हो रही हैं।
राइट।
हम अनेक प्रकार की बीमारियों को अपनी तरफ इनफैक्ट इनवाइट कर रहे हैं जैसे, और उनके अंदर जो नॉन वेजिटेरियन के अंदर जर्म्स वगैरह होते हैं उसके वजह से भी कई बीमारियां हो रही हैं।
राइट। हम्म। राइट।
इसीलिए आज डॉक्टर्स भी कहते हैं कि उसे एक तरीके से प्रोटीन आपको मिल रहा है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें नहीं भी मिल रही हैं, हाँ, डेफिशिएंसीज भी हो रही हैं, तो उसके लिए फिर सप्लीमेंट्स लेने पड़ते हैं।
राइट, डेफिशिएंसीज हो रहा है। राइट। राइट।
तो डॉक्टर्स भी आज अनेक प्रकार की बीमारियों से बचने के लिए शाकाहारी भोजन को प्रिस्क्राइब करते हैं, रिकमेंड करते हैं।
रिकमेंड कर रहे हैं। बिल्कुल। सिस्टर, जब हम बात करते हैं हेल्दी फूड की, हेल्दी फूड में एक और चीज़ नोटिस मैंने की है कि अनकुक्ड फूड जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, चाहे you know dry fruits की बात करें हम, ये सभी चीज़ें भी किस Vibration में उग करके हम तक पहुंची है, उसका भी असर हमारे डाइट पर पड़ता है। सात्विक भोजन भले ही हम खाएं, लेकिन अगर वो फूड केमिकल से बना हुआ सब्जियां है या फिर केमिकल से बने हुए फ्रूट्स है या फिर बहुत ही एंगर में या कोई बैड इमोशन में अगर उसको उगाया गया हो, तो क्या उसका असर भी सात्विक भोजन पे पड़ता है?
डेफिनेटली पड़ता है, क्योंकि इसको अगर आप सात्विक कहें तो ये चार स्टेजेस पर होता है।
ओके। अच्छा।
पहली स्टेज होगी जिस स्टेज में इसको उगाया जाता है, तो उसके अंदर भी दो चीज़ें हैं, एक तो किन Vibration से है ना, उस क्योंकि एक तरीके से ये भी जैसे एक बच्चा पलता है तो उस तरीके से फसल को उगाने की बात है, लेकिन एक है कि सिर्फ हम कमाने की वृत्ति से उसको कर रहे हैं, हाँ, और एक है कि उसके अंदर भी बड़ी प्यार की भावना है, तो वो भावना उस लेवल पर भी, उसके बाद जब हमारे घर में आती है तो किस वृत्ति में वो कुक होती है, किस Vibration से वो कुक होती है, ये दूसरे लेवल की सात्विकता आती है।
ओके। जी। हाँ। हाँ, कमर्शियलाइज्ड। हम्म। हम्म।
तीसरी आती है कि अगर हम उसको भोग लगाते हैं, उसके परमात्मा को प्रसाद की तरह हम उसको भोग लगाते तो वो प्रसाद बन जाता है, उसके अंदर शक्ति बढ़ जाती है, तो उसमें और सात्विकता बढ़ जाती है।
हम्म, मतलब भगवान को प्रसाद चढ़ाते। राइट, राइट,
और फिर सात्विक स्थिति में उसको खाना, उसको ग्रहण करना, तो ये चार स्टेजेस पे होती हैं।
वाह, ओके,
तो जैसे कि आपने कहा कि जब हम अनाज को उगाते हैं, किसी भी अनाज को, तो उसमें भी brahma kumaris का एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट चल रहा है योगिक खेती का।
हम्म, जी जी,
उसके अंदर ख़ास जो राजयोगी भाई बहन हैं वो एक घंटा जाके या दो घंटा जाके, कुछ समय जाके जहाँ पर अनाज प्रोड्यूस होता है वहाँ उन खेतों को उन्होंने कुछ कुछ खेतों को जैसे अडॉप्ट कर लिया और वहाँ पर जाकर वो योग करते हैं और परमात्मा की शक्ति उन फसलों को देते हैं, उन खेतों को देते हैं।
वाह, वाह,
तो उससे भी वहाँ की वाइब्रेशंस बहुत चेंज होती हैं।
हम्म,
दूसरी चीज़ है कि आजकल लोग ऑर्गेनिक फूड्स प्रेफर करने लग गए हैं, जिससे कि जो जो बिना पेस्टिसाइड्स के बनते हैं, तो एक वो भी एक अच्छी चीज़ है।
हम्म, राइट,
लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमेशा हम ज़रूरी नहीं है कि इस प्रकार के प्रोडक्ट्स को ले कर आ पाएँ।
राइट,
तो उसके लिए जब घर में सब्जियां आती हैं या सामान आता है जिनको हम रॉ खाते हैं या कुक करके भी खाते हैं, तो अगर हम थोड़ी देर जैसे उनको धोते हैं, मसाला साफ़ करते हैं उनका, आजकल तो केमिकल लगी हुई आती है, तो उनको साफ़ करते हैं, तो पाँच मिनट पाँच मिनट हम जैसे meditation करें, उनको एक पॉजिटिव वाइब्रेशंस दें बनाने से भी पहले, जब आप सब्जी लेकर आते हैं, क्योंकि लाते ही तो आप सारी सब्जी नहीं बनाते हैं ना, तो जब आप सब्जी लेकर आते हैं, जब आप उनको वॉश करके रखते हैं पोंछ के, तो पाँच मिनट मतलब अगर आप अपना टाइम उसमें दें, क्योंकि खेत में जाके तो हम ये नहीं कर सकते ना, कहाँ कौन कौन से खेत से किन किन Vibration से हमारे पास चीज़ें आ रही हैं।
हम्म, जी, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। खाने ब- बनाने से पहले? वाओ, जी जी जी, राइट, बिल्कुल, <laughs> सही बात है, सही बात है,
लेकिन जब हमारे घर में आ गई तो अब हम अपने घर में उनको अच्छी पॉजिटिव वाइब्रेशंस देकर फिर उसको जो फ्रिज में रखने का सामान है, जो अंदर रखने का, कहीं भी रखने का सामान है, तो हम रखें और समय प्रति समय जब कुक करेंगे तब तो हम देंगे ही, लेकिन जैसे उसे हमने घर में आकर बाहर की मिट्टी साफ़ करी, ऐसी बाहर की वाइब्रेशंस को भी धो दिया अपनी पॉजिटिव Vibration से।
बिल्कुल। वाह, ब्यूटीफुल सिस्टर। सिस्टर मुझे ऐसा लगता है कि जो बातें आप कह रही है सात्विक भोजन के बारे में, मुझे इतनी एक्साइटमेंट हो रही है इसके बारे में जानने के लिए। I am sure हमारे दर्शक भी बहुत एक्साइटेड है इसके बारे में और जानने के लिए। सिस्टर, जब हम बात करते हैं किसी के इंटेंशन की, इंटेंशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जैसे सपोज मतलब हम मंदिरों की बात करें, ठीक है, जब भी अ, जैसे अ, पंजाबियों में वो लोग अपना भोग लगाते हैं और उनका प्रसाद बांटते हैं, या फिर आप बात करें साउथ इंडिया की, हमारे पूरे इंडिया में अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से भगवान को प्रसाद चढ़ाया जाता है।
और सबका एक ही लक्ष्य होता है कि जो भी इसे खाए उसे ईश्वर की याद आए और उसका प्यार वो महसूस कर पाए। फिर वो एक स्पून प्रसाद जो हाथ में आता है वो एक स्पून ही इनफ होता है हमारे को सेटिस्फाइड फील कराने के लिए।
हम्म।
और वही हलवा अगर हम होटल में खाएंगे तो आप एक प्लेट भी खाएंगे तो संतुष्टि नहीं आती, ऐसा लगता है और खा लो और खा लो।
हम्म।
लेकिन ये प्रसाद एक स्पून काफ़ी होता है। इसके पीछे का क्या रोल होता है आपके हिसाब से? वो प्रसाद भी सात्विक है?
डेफिनेटली प्रसाद तो है ही सात्विक, क्योंकि सात्विकता आती है Vibration से आती है।
जी। बिल्कुल।
अब आपने वही कहा कि एक मंदिर में बना हुआ हलवा है ना, एक घर में भी बनाते हैं हम हलवा, और एक होटल में भी खाते हैं हम हलवा, तो तीनों जगह में क्या फ़र्क है?
जी। हाँ। होटल में भी खाते हैं।
वाइब्रेशंस का ही तो फ़र्क है ना, है ना।
<laughs> सो ट्रू।
और डेफिनेटली खाने वाले की भी वाइब्रेशंस का फ़र्क है, क्योंकि प्रसाद हम कितने सम्मान से लेते हैं कि भगवान को लगाया हुआ प्रसाद है, तो उसको अपने सिर से लगा के फिर हम खाते हैं, तो डेफिनेटली उसका भी फ़र्क है।
जी। बिल्कुल। राइट। बिल्कुल।
लेकिन पहली बात है कि किन वाइब्रेशंस में बनाया है।
बिल्कुल।
अब होटल में जो खाना बन रहा है वो किन वाइब्रेशंस में बन रहा है, जिसके भी मन में जो भी थॉट चल रहा है, पहली बात तो उनको ये अवेयरनेस ही नहीं है कि हमारे विचारों का इस भोजन पर कोई असर पड़ रहा है।
राइट। असर पड़ रहा है।
दूसरी बात, उनको जो कस्टमर है उनके होटल में आया है, उसके साथ कोई बनाने वाले का अपना कोई कनेक्शन नहीं है, उसको कुछ ऐसा नहीं लगता मैं किसी अपने के लिए बना रहा हूँ, उसकी जॉब है, तो वो चाहे कुछ भी सोचते हुए, चाहे उस वो गुस्से में है, कोई उसकी परेशानी है, वो दुखी है, जो भी है, वो उस तरीके से उस भोजन को बना रहा है, सिर्फ उसका काम है बना के देना, है ना।
हम्म। राइट। जी। राइट।
और जो होटल वाला भी है वो भी सोच रहा है कि हाँ बस हमें सर्विस अच्छी प्रोवाइड करनी है, खाना टेस्टी बनना चाहिए, है ना।
राइट।
ना वो इंग्रेडिएंट्स पे उतना ध्यान दे रहे हैं, ना हाइजीन पे ध्यान दे रहे हैं, ना वाइब्रेशंस पे ध्यान दे रहे हैं।
हम्म। So true.
तो इसलिए वहाँ के भोजन में जो ताकत है, है ना, वो डेफिनेटली इंग्रेडिएंट्स में भी ताकत कम है, क्योंकि उतना हाइजीनिक भी नहीं होता है उस तरीके से बनाने का।
वो कम रहती है। हम्म। एब्सोल्युटली।
उनको सिर्फ एक मोटिव होता है, टेस्टी होना चाहिए, चाहे वो ओवर कुक करना पड़े, चाहे उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मिलानी पड़े जैसे प्रिजर्वेटिव्स मिलाने पड़े, तो टेस्टी होना चाहिए।
हाँ। <laughs> ट्रू। बिल्कुल। प्रिजर्वेटिव्स या। जी।
लेकिन वाइब्रेशंस तो पॉजिटिव तो बिल्कुल ही नहीं होती हैं, है ना, और कुछ भी हो सकता है जो बनाने वाले की मन में चल रहा हो।
राइट। बिल्कुल।
लेकिन मंदिर में जो भी बनाता है वो हमेशा इसी भावना से बनाता है कि ये भगवान को भोग लगेगा, भगवान के भक्त खाएंगे, चाहे वो किसी भी धर्म में हो, है ना, भारत के भी किसी भी रीजन में भी हो, किसी भी बिलीफ सिस्टम में हो, लेकिन एक बिलीफ तो कॉमन है कि ये भगवान को भोग लगेगा।
जी। बिल्कुल। हम्म। किसी भी कोने में। बिल्कुल।
तो इसलिए वहाँ की वाइब्रेशंस, बनाने वालों की सभी की वाइब्रेशंस अच्छी होती है। उस टाइम उनको सेवा भाव होता है कि हम सेवा कर रहे हैं इस टाइम पर, तो इसीलिए वहाँ की वाइब्रेशंस अलग हैं।
राइट, ट्रू।
लेकिन हाँ, जो हम घर में बनाते हैं, अब घर में हम होटल जैसा भी बना सकते हैं और मंदिर जैसा भी बना सकते हैं <laughs> क्योंकि अगर घर में भी हम दुखी होके बना रहे हैं, मजबूरी में बना रहे हैं, मुझे ही खाना बनाना पड़ता है, हाँ ये क्या मुसीबत है, इतनी गर्मी में मैं ही खड़े होके बनाऊँ और बाकी सब एसी में बैठे हैं, तो अगर हम इन विचारों से बना रहे हैं तो वो भी तामसिक भोजन ही है।
हम्म। वाओ! हम्म। सही सही बात है। कहलाएगा।
उसको सात्विक नहीं कहेंगे, भले आप वेजिटेरियन फूड ही बना रहे हैं, लेकिन उसी को अगर हम ये सोच के बना रहे हैं कि ये सुंदर सेवा मुझे मिली है, है ना, भगवान के बच्चों के लिए ये भोजन बन रहा है, इससे सभी का मन और तन स्वस्थ होगा।
बिल्कुल। जी। बन रहा है। स्वस्थ होगा।
तो जब इन फीलिंग से हम बनाते हैं और स्पेशली अगर भोग भी लगाते हैं तो वो मंदिर के प्रसाद से किसी भी रूप से कम नहीं है। और उसके अंदर ना केवल पौष्टिकता होगी लेकिन उसके अंदर संतुष्टता भी होगी और आत्मा को तृप्ति का भी अनुभव होगा, खुशी का भी अनुभव होगा।
ब्यूटीफुल।
और इसके साथ मैं एक और बात कहना चाहूँगी कि बनाने वाले ने तो बड़े मन से बनाया, सब कुछ है और इंग्रेडिएंट्स भी सब कुछ बहुत अच्छे हैं, लेकिन खाने वाला अगर उस समय कोई मर्डर मिस्ट्री देख रहा है, सीआईडी देख रहा है, या कोई सास बहू के सीरियल जहाँ षड्यंत्र हॉरर देख रहे हैं, है ना, कुछ भी इस टाइप का वायलेंस देख रहे हैं, तो ये भी सात्विक फूड नहीं खिलाएगा।
राइट। हम्म। ओ। हॉरर देख रहे हैं। राइट।
क्योंकि आपने भोजन खाते समय जो आप देख रहे हैं उन इमोशंस को आप महसूस कर रहे हैं। तो जैसे कहते हैं ना, आपके सामने दही आया, आपने उसके अंदर थोड़ा सा नमक, काली मिर्च ये सब डाल के, जीरा डाल के उसको थोड़ा उसके अंदर मसाला डाला, तो आपने भी भोजन के साथ क्या किया, उन इमोशंस के मसाले को ऐड कर दिया, उनको भी आप साथ में कंज्यूम कर रहे हैं।
हम्म। ओके।
तो चाहे वो वहाँ पर कोई षड्यंत्र रच रहा है तो उसकी जेलसी या कोई कॉम्पिटिटिव भावना, या अगर आप कोई मर्डर देख रहे हैं तो उसके अंदर डर की भावना, है ना, नफ़रत की भावना, ये भावनाएं आप साथ में जब ले रहे हैं तो वो अच्छे भोजन को भी आपने तामसिक बना दिया।
हम्म। हम्म।
इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि भोजन खाते समय हम ध्यान रखें कितना समय लगता है, दस मिनट लगते हैं, लेकिन उसको अगर हम, इनफैक्ट मैं तो यहाँ तक ये कहूँगी, अगर बनाने वाले की वाइब्रेशंस भी इतनी अच्छी नहीं है तो भी अगर खाना बन खाते समय आप उसको परमात्मा को ऑफ़र करें और उसकी याद में रहकर खाएं, तो आप उस भोजन को भी सात्विक बना सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
वो उसी तरह का काम आपके शरीर के लिए और मन के लिए करेगा जो कि एक सात्विक भोजन करेगा।
How beautiful, amazing sister. I think आपने जो हमें बातें बताई है सात्विक भोजन के बारे में, मैं तो फॉलो करूँगी, साथ ही साथ हमारे दर्शक भी इसे फॉलो करेंगे, क्योंकि इसमें इतने फ़ायदे हैं कि क्यों नहीं करें। There is no reason to not follow sattvic food. And thank you so much for your valuable time sister. Thank you for coming in our show. Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने बहुत कुछ जाना, लेकिन उसमें सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि हमारा जो फूड एक प्लेट में आपके सामने परसा जाता है, बहुत ही प्यार से, बहुत ही लगाव से हमारे परिवार वाले बनाते हैं हमारे लिए। हमें क्या करना है, हमें उस फूड को पूरी तरीके से ग्रहण करना है पॉजिटिवली। अगर आप शांति से उस प्लेट के साथ बैठे, उसे वाइब्रेशंस दे अच्छे फूड की, उसे ऐसे वाइब्रेशंस दे कि आपके शरीर में वो जाए और आपको ताकत फील कराएगा। आपके लिए ये सबसे बेस्ट फूड है अगर वो सात्विक फूड आपके प्लेट पर रोज़ आ रहा है तो।
आप महसूस करेंगे कि आपके ज़िंदगी में जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स आती हैं ना इमोशनली, वो सभी हमेशा के लिए चले जाएंगे। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में ज़िंदगी बने आसान। ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जिंदगी बने आसान, brahma kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.